नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो DRDO के खेमे से एक और बहुत ही बेहतरीन खबर सामने आ रही है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, DRDO के द्वारा एक नया Laser Weapon बनाया जाएगा जिसका नाम होगा दुर्गा 2। और ये असल में दुर्गा 2 को इनफैक्ट केवल Laser Weapon कहना गलत होगा, बिकॉज दुर्गा 2 असल में एक प्रोजेक्ट है जिसके अंतर्गत कई सारे Laser Weapons हैं जो कि DRDO यहाँ पर बनाएगा। जानेंगे इसके बारे में कि एग्जैक्टली Laser Weapons क्या होते हैं, पारंपरिक हथियारों से किस तरीके से अलग होते हैं, क्या-क्या फ़ायदे आपको ऑफर करते हैं, और ये भी आपके साथ डिस्कस किया जाएगा कि दुनिया भर में कौन से कौन से वो देश हैं जो कि Laser Weapons का इस्तेमाल कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पे दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के ऊपर से, राइट। सो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, DRDO आज तक नॉर्मली सुर्खियों में रहता है बड़े-बड़े हथियारों के लिए, राइट। तो DRDO ने मान लीजिए कोई तेजस में कोई बड़ा कंपोनेंट बनाया होगा, या फिर मान लीजिए DRDO ने कोई अर्जुन टैंक के लिए बड़ा कंपोनेंट बनाया होगा, या फिर अग्नि मिसाइल्स के लिए कोई बहुत ही महत्वपूर्ण घटक बनाया होगा। लेकिन DRDO जो है वो आजकल एक कटिंग एज टेक्नोलॉजी की वजह से सुर्खियों में आया है, और ये जो टेक्नोलॉजी है this is called as the new age cutting edge technology, जिसके ऊपर DRDO असल में काफ़ी लंबे टाइम से काम कर रहा था। लेकिन अभी भी क्या है कि वहां पर उसमें DRDO ने प्रॉपर एक्सेलेंस हासिल नहीं करी है। मैं जिस फील्ड की बात कर रहा हूं that is called as the field of directed energy weapons. इसको शॉर्ट में DEW कहा जाता है, और हम आगे जाकर वीडियो में भी इसको DEW के नाम से ही रेफर करेंगे। ये DEWs क्या होते हैं इसको समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर हम एक सिंपल भाषा में समझें तो जैसा इसका नाम है डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स, तो ये बेसिकली अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए इनमें से तीन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। या तो ये लेज़र के माध्यम से डिस्ट्रॉय करते हैं, या ये माइक्रोवेव के माध्यम से डिस्ट्रॉय करते हैं, और या फिर ये पार्टिकल बीम्स के माध्यम से इसको डिस्ट्रॉय करते हैं। नॉर्मली क्या होता है, किसी भी अगर मान लीजिए गन की बात हो रही है या फिर किसी मिसाइल की बात हो रही है, गन के अंदर एक बुलेट होता है, ठीक है। अगर मिसाइल की बात हो रही है तो मिसाइल के आगे एक वॉरहेड लगा होता है जो कि उसको वो अटैकिंग कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है। DEW के केस में जो अटैकिंग कैपेबिलिटी आती है वो इन्हीं तीन चीज़ों में से किसी एक में से आती है, या तो लेज़र में से, या माइक्रोवेव में से, और या फिर पार्टिकल बीम में से। अगर हम बात करें DEW क्या-क्या फ़ायदे आपको देता है पारंपरिक हथियारों के ऊपर, तो देखिए चार इसके मुख्य फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो इसकी जो तेज़ी है वो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा है। ऐसा माना जाता है कि ये स्पीड ऑफ लाइट की तेज़ी से जा सकता है, ऑब्वियसली क्योंकि आप लेज़र का इस्तेमाल कर रहे हैं तो लेज़र भी आपकी लाइट की स्पीड से ही जाएगी, तो इसीलिए इसकी जो आप ऐसा कह सकते हैं टारगेट तक पहुंचने की जो स्पीड है that is almost equal to the speed of light.
सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि यहाँ पर कोई आप सॉलिड चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रहे तो इसके ऊपर ना तो ग्रेविटी का कोई प्रभाव पड़ता है, ना ही किसी तरीके की एटमॉस्फेरिक ड्रैग का कोई प्रभाव पड़ता है। यानी कि आप जितनी भी दूर इसको भेजेंगे, इन दोनों चीज़ों के केस में यहाँ पर ग्रेविटी और ड्रैग का कोई भी इसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आएगा। थर्ड थिंग इज, ये एक्सट्रीमली प्रिसाइज है, यानी कि आप डायरेक्टली अगर चाहें तो इससे बुल्स आई को बेसिकली टारगेट कर सकते हैं। एंड ऑब्वियसली क्योंकि सब चीज़ें आप खुद ही कंट्रोल कर रहे हैं तो आप इसकी इंटेंसिटी को भी कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि ये किस टारगेट को कितनी तेज़ी से जाके टकराएगा, किस टारगेट को कितनी तेज़ी से जाके जो है ध्वस्त करेगा, ये डिपेंड करता है कि आपने उसमें कितनी एनर्जी डाली हुई है। तो ये सारी जो एडवांटेजेस हैं, ऐसा मान लीजिए ये एक आइडियल वेपन है जो कि अभी तक शायद किसी के ख्यालों में ही आया हो। ये जो है एक ऐसी चीज़ है, अगर ये चीज़ फाइनलाइज हो जाती है, this is something which is going to be revolutionary. I am not over here, मैं आपको एग्जैजरेट नहीं कर रहा हूं। अगर वाकई में ये चीज़ फाइनल हो जाती है, ये पूरे के पूरे वेपन इंडस्ट्री को रेवोल्यूशनाइज कर सकती है। नाउ आप यहाँ पे देख सकते हैं ये केवल एक चित्र है। इस चित्र में ये भी एक बहुत ही, आप ऐसा मान लीजिए ये एग्जैक्टली कभी हुआ नहीं है, ये एक आर्टिस्ट के द्वारा बनाया गया चित्र है जो नीचे दिखाई गई है। ये यूएसए की कोई वॉरशिप है और ये केवल एक चीज़ दिखा रहा है कि किस तरीके से ये किसी टारगेट को जाके लेज़र की लाइट हिट कर सकती है। अब आप सोचिए यहाँ से मान लीजिए कोई मिसाइल आ रही है जिसको कि आपको टारगेट करना है, तो आप यहाँ से अपने DEW यानी कि डायरेक्टेड एनर्जी वेपन के माध्यम से इसके ऊपर लेज़र पॉइंट करेंगे और बड़ी आसानी से इस मिसाइल को टारगेट कर सकते हैं। But as I told you, बहुत ही मुश्किल सिनेरियो है ये कि ये कितनी दूरी तक जाता है, कितनी एनर्जी से इसको भेजा जाएगा, ये सारी की सारी बातें ध्यान रखने वाली हैं। अब क्या इसका इस्तेमाल कोई कर रहा है? तो जी हाँ, इसका इस्तेमाल अभी हो रहा है। अगर आप देखें दुनिया भर में कई सारे ड्रोन अटैक्स आजकल होते रहते हैं, राइट। आपने सुना होगा, इनफैक्ट जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो ड्रोन अटैक्स में अपने आप को काफ़ी ज़्यादा सक्षम बना चुकी हैं, काफ़ी ज़्यादा एडवांस लेवल पर लेके भी जा चुकी हैं। ड्रोन अटैक से बचने के लिए जो ड्रोन डिफेंस सिस्टम्स बनाए जाते हैं उसके अंदर असल में DEWs का ही इस्तेमाल किया जाता है। ये आप देख सकते हैं, मैंने आपके साथ एक फोटो शेयर करी है। ये बेसिकली ड्रोन डिफेंस सिस्टम का हिस्सा है। मान लीजिए कोई ड्रोन आ रहा है तो उससे बचने के लिए बेसिकली ये DEWs का इस्तेमाल किया जाता है। जो ये यहाँ से जो ये वाली चीज़ आप देख सकते हैं, इसमें से लेज़र बीम निकलती है जो कि ड्रोन को टारगेट करती है और इसके तरीके से आप ड्रोन को यहाँ पे ख़त्म कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि कौन सी कौन सी और कंट्रीज़ हैं जो कि इस चीज़ का इस्तेमाल कर रही हैं, देखिए मैंने आपके सामने जो लिस्ट शेयर करी है ये केवल एशिया पैसिफिक की लिस्ट में शेयर कर रहा हूं। ये यहाँ पर कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कि या तो इसका इस्तेमाल कर रही हैं और या फिर इसको प्रोड्यूस करने में कुछ ना कुछ कर रही हैं।
यहाँ पर इसको लेके जो एग्जैक्ट जानकारी है आपको बताऊं, टू बी ऑनेस्ट कंट्रीज भी अभी तक शेयर करने में कंफर्टेबल नहीं है, बिकॉज ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है अगर उनके पास आ जाती है ये बेसिकली उनको बहुत बड़ी स्ट्रैटेजिक एज प्रोवाइड कर सकती है। एशिया पैसिफिक में जापान हुआ, दोनों के दोनों कोरियाज यानी कि साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, चाइना हुआ, इवन पाकिस्तान एंड इंडिया, यहाँ पे ये सारी की सारी कंट्रीज हैं जो कि इसको इस्तेमाल कर रही हैं या फिर इसके टेस्टिंग स्टेज में एटलीस्ट पहुंच चुकी हैं। नाउ लेकिन अभी तक क्या था कि जो इसका इस्तेमाल था वो बेसिकली ड्रोन डिफेंस सिस्टम्स के लिए ही किया जा रहा था। ऑब्वियसली यहाँ पर डिफेंस एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि आगे जाकर ये काफ़ी बड़े-बड़े पोटेंशियल्स अचीव कर सकती है। डिफेंस एक्सपर्ट्स यहाँ पे ये मानते हैं कि ये आगे जाकर एनिमी टारगेट्स को डिस्ट्रॉय कर सकती है और ये जो आपके आर्मी का वाइटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी जो है डिफेंड कर सकती है, उसकी रक्षा भी कर सकती है किसी भी तरह के अगर एयर अटैक से या फिर किसी भी तरह के मिसाइल अटैक से उसको बचाया जाना बिल्कुल संभव है। नाउ बात कर लेते हैं कि हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे थे। तो ये था पूरा का पूरा basic regarding the laser weapons या फिर मोर प्रिसाइजली DEWs। हाल ही में क्या हुआ है कि DRDO ने असल में हमारे रक्षा मंत्रालय से 100 मिलियन डॉलर्स की डिमांड करी है in order to develop a high power laser weapon. आप यहाँ पे देख सकते हैं द वीक मैगजीन का ये पर्टिकुलर आर्टिकल है, DRDO developing Durga 2 laser weapon for land naval air use. और ये आर्टिकल जस्ट अभी अभी जस्ट कल ही की बात है, ये आर्टिकल सामने आया मार्च 17 2021 को ये आर्टिकल रिलीज किया गया था। दुर्गा 2 को समझ लेते हैं। दुर्गा 2 एज ऑलवेज एक एक्रोनिम है और इसकी फुल फॉर्म है डायरेक्शनली अनरिस्ट्रिक्टेड रे गन एरे। ठीक है, तो अनरिस्ट्रिक्टेड यानी कि इसके ऊपर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है, आप जहां चाहे इसको मार सकते हैं क्योंकि ये जो है बहुत दूर तक और किसी भी डायरेक्शन में बड़ी आसानी से पहुंच सकती है। नाउ ये वाला जो प्रोजेक्ट है इसका नाम है दुर्गा 2, जिसके अंतर्गत कई सारे आपके Laser Weapons बनाए जाएंगे। और इस दुर्गा 2 के प्रोजेक्ट में बेसिकली जो हमारा टारगेट है वो ये है कि हम एक दिन 100 किलोवाट का जो light weight directed energy system है वो बनाएंगे, जो कि हम अपनी इंडियन आर्मी को सौंपने वाले हैं। And once this is done, आगे जाके दुर्गा 2 को हम एकीकृत करेंगे हमारे हर तरह के मंच के साथ, फिर भले वो लैंड बेस्ड platform हो, फिर भले वो सी बेस्ड हो, फिर भले वो एयर बेस्ड platform हो। नाउ दुर्गा 2 के लेकर जो मेन हमारी लेबोरेटरी काम कर रही है, DRDO के अंदर आने वाली लेबोरेटरी लैस्टेक, जिसका फुल फॉर्म है laser science and technology centre, जो कि हमारी राजधानी नई दिल्ली में स्थित है, इसको यहाँ पे लीड लेबोरेटरी बनाया गया है in developing these laser weapons. यहाँ पर आपको बताना भी चाहूँगा कि इस सेंटर ने काफ़ी सारे टाइम से, इनफैक्ट यहाँ पर ऐसा बताया जाता है कुछ पेपर्स के अनुसार कि लगभग 20 सालों से ये सेंटर काम कर रहा है और अब जाकर इन्होंने एक 25 किलोवाट का लेज़र तैयार कर लिया है जो कि 5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे जाके किसी बैलिस्टिक मिसाइल को टारगेट कर सकता है। तो देखिए समय लग रहा है, लेकिन वी आर प्रोग्रेसिंग बहुत ही धीरे धीरे। इवेंचुअली हमारा जो टारगेट है वो 100 किलोवाट का एक लेज़र बनाने का है, जिसके माध्यम से हम बड़े-बड़े चीज़ों को टारगेट कर सकते हैं। इनफैक्ट बताना चाहूँगा 2017 की बात है, DRDO ने इसको लेकर एक टेस्ट भी कंडक्ट किया था कर्नाटका के चित्रदुर्ग के एरिया में, और यहाँ पर इन्होंने एक किलोवाट का Laser Weapon का टेस्ट कंडक्ट किया था। उस समय जिन, जिनकी प्रेजेंस में ये टेस्ट हुआ था, अरुण जेटली जी की प्रेजेंस में ये टेस्ट करवाया गया था, और उस टाइम पे इस लेज़र ने 250 मीटर की दूरी के एक टारगेट को प्रिसाइजली हिट भी कर दिया था। तो यहाँ पर भी बताया जा रहा था कि इंडिया अब जो लेज़र वेपनरी के एक कदम नज़दीक आ चुकी है। तो ये वाला टेस्ट हुआ था, लेकिन उसके बाद अभी तक कोई और टेस्ट नहीं हुआ है। नाउ क्या है, काफ़ी काफ़ी सारी डिटेल्स सामने आ रही हैं, बट एक चीज़ आपको बता दूं कि इस चीज़ को आज भी डेवलप करना उतना आसान नहीं होगा। मैं आपको बता चुका हूं लेज़र टेक्नोलॉजी में कई सारी चीज़ें आती हैं। सबसे पहले तो कि आपका पास एक अच्छा कूलिंग मैकेनिज्म होना चाहिए सिस्टम को, क्योंकि मान लीजिए आपका सिस्टम हीटअप हो रहा है जब आपने लेज़र बीम को फायर किया, उसके बाद उसको आप ठंडा कैसे करेंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पे एक और फील्ड होती है जिसको कहा जाता है ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर ऑप्ट्रॉनिक्स, और बेसिकली ये एक बहुत ही ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड फील्ड है कि आप किस तरीके से कितनी दूरी तक किसी टारगेट को अगर टारगेट करना है तो किस तरीके से आप उसको टारगेट करेंगे, किस तरीके से वहां तक आपकी जो बीम है वो पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी, ये सारी की सारी चीज़ें आज डेवलप हो रही हैं, डेवलपमेंट स्टेज में है। इसके बारे में अगर आप और भी जानकारी लेना चाहते हैं, ministry of defence government of India के द्वारा ये वाला एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया था 2018 में, और ये डॉक्यूमेंट का सेकेंड एडिशन था जिसका फुल फॉर्म है technology perspective and capability road map. इसको भी आप जाके रेफर कर सकते हैं, ये ओपनली अवेलेबल है, जो कि लेज़र वेपनरी के बारे में और भी डिटेल्स आपको प्रोवाइड कर सकता है। वीडियो को यहाँ पे समाप्त करता हूँ, लेकिन जाते जाते आपको बताना चाहूँगा Unacademy आप सभी लोगों के लिए लेकर आया है कॉम्बैट का इनिशिएटिव, जिसमें कि आपको हिस्सा लेना है, और ये आने वाले संडे यानी कि 21 मार्च को सुबह 11 बजे शेड्यूल किया गया है। अगर आपको इसमें हिस्सा लेना है तो यहाँ पर ये वाला कोड दिया गया है ANIUPSC, जिसके माध्यम से आप इसमें हिस्सा ले सकते हैं। सीरियस एस्पिरेंट्स को डेफिनेटली इसमें हिस्सा लेना चाहिए, it can be really really helpful for you. इसके अलावा Unacademy आपके लिए UPSC CSE का कॉम्प्रिहेंसिव जीएस कोर्स लेकर आया है। इस एक मेंबरशिप के माध्यम से आप पूरे के पूरे platform को अनलिमिटेड एक्सेस ले सकते हैं, फिर भले वो लाइव क्लासेस का हो, फिर भले वो लाइव टेस्ट का हो, फिर भले वो कोर्स स्ट्रक्चर्ड का हो, आपको हर तरह की चीज़ यहाँ पे अवेलेबल करवाई जा रही है। इसमें दो तरह के कोर्सेज हैं जो कि आप परचेज कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर सूटेबिलिटी। पहला कोर्स है प्लस कोर्स और दूसरा कोर्स है आइकॉनिक कोर्स। प्लस कोर्स में आपको, अगर आप अपनी तैयारी खुद से करने में सक्षम हैं तो go for the plus course. अगर आपको लगता है कि आपको पर्सनल कोच की ज़रूरत है then go for the iconic course. इसमें मेरी आपसे सलाह यही रहेगी कि कम से कम एक साल का कोर्स बाय कीजिएगा, ये आपकी तैयारी को काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है। इसमें भी अगर आप ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करेंगे तो 10% का डिस्काउंट अवेल करवा सकते हैं। इसके अलावा ये वाले कोर्सेज भी अवेलेबल हैं SSC, bank, railway, state PCS में। यहाँ पर भी आप ANIUPSC कोड के माध्यम से 10% का डिस्काउंट अवेलेबल करवा सकते हैं। With that, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.